और एक ब्रेकिंग न्यूज आपको बता दें, Lockdown के विरोध में London में प्रदर्शन की खबर सामने आई है। London की सड़कों पर Lockdown के विरोध में उतरे हैं काफी सारे लोग। पीएम Boris Johnson के आवास से पहले विरोध मार्च को रोका गया। देखिए तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, प्रधानमंत्री के आवास तक पहुंचने की इनकी कोशिश थी, लेकिन कुछ देर पहले ही, कुछ दूरी पहले ही रोक दिया गया। London में चौबीस घंटे में अठारह हजार से ज्यादा कोरोना के मामले सामने आए हैं। ये लोगों का प्रोटेस्ट है जो कि Lockdown के खिलाफ हो रहा है। London में चौबीस घंटे में अठारह हजार से ज्यादा कोरोना के नए केस सामने आए हैं। Lockdown के विरोध में London में लोगों का ये प्रदर्शन देखने को मिला। London की सड़कों पर लोग एकजुट हुए और Lockdown के विरोध में उतरे हैं। देखिए इनकी संख्या कितनी ज्यादा है, हजारों की संख्या में ये लोग Lockdown का विरोध कर रहे थे। लेकिन Lockdown भी अभी जरूरी है क्योंकि London में लगातार केसेस सामने आ रहे हैं और इसको देखते हुए सरकार अभी Lockdown खत्म करने के मूड में नहीं है। लेकिन लोगों को Lockdown बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा है। यही वजह है कि हजारों की तादाद में लोग सड़कों पर निकल आए और विरोध मार्च निकालना शुरू कर दिया। हालांकि इनकी कोशिश ये थी कि प्रधानमंत्री आवास तक ये पहुंचे, पीएम Boris Johnson के आवास तक पहुंचे, लेकिन इन्हें कुछ दूरी पहले ही रोक दिया गया। इनका जो विरोध मार्च था उसे प्रधानमंत्री आवास के पहले ही रोक दिया गया। चौबीस घंटे में London में अठारह हजार से ज्यादा कोरोना के मामले दर्ज किए गए हैं। प्रदर्शनकारियों का यह कहना है कि Lockdown तो लगाया गया है, लेकिन जो सख्त पाबंदियां London में लगाई गई हैं वो हमें पसंद नहीं है, उसके ऊपर सरकार को विचार करना चाहिए। लेकिन सरकार की ओर से अभी भी Lockdown के साथ सख्त पाबंदियां हैं लोगों के लिए, क्योंकि कोरोना संक्रमण को रोकना है। और ये प्रोटेस्ट करने वाले लोग यही कह रहे हैं कि Lockdown के साथ साथ जो सख्त पाबंदियां हैं वो ठीक नहीं है, उसमें थोड़ी ढील दी जानी चाहिए।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे सिर्फ TV nine Bharatvarsh पर।
हमने की गलती फिर एक बार, कोरोना ने किया दोबारा प्रहार। मास्क, दो गज दूरी, करें अपनी सुरक्षा पूरी। कोरोना टीका हम सबको लगाना है, मिलकर साथ समझदारी से कोरोना को हराना है।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे TV nine Bharatvarsh पर।